हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आई हूं मैं एक अपना माइल्स्टोन आज एचिप की हूं 5000 सस्क्राइबर उसी के खुशी से आपके लिए एक स्पेशल वीडियो है यह सोनम कंपूर इंस्पायर पर्ल स्वर्ल य लीजिए यह सब सारे ग्लास पीड्स है और हेट पिन्स और बिट कैप या तो आपके पास यह पोस्ट है तो यह दोनों के पदले ले सकते हैं और कुछ गोल्ड मेटल वेस जिसके साइज है 3 mm 4 mm और मेटल वायर अपसाइज 24 गॉज और प्लायर कटर रूलर उसके बाद एक अच्छा सा जुलेरी एडेसिब लीजिए जो कि अच्छा से जुलेरी को जॉइन करने के लिए योज जता है अनलाइन बहुत सारे हैं अपसों साथ देखे ले लिजे यह आपके पास है तो यूज कीजिए तो इसके लिए जैसे आप देख सकते हैं एक मेटल वायर को मैं कर करने जारहे हैं तो मैं 12-есь का ऐकतली 24-चे सिलेना है 12-1 थुल्ड करके डबल करना है तो 12-2 इंचिछ का 2 लाइन ले रही हूं लेकिन बीच में कट नहीं है बीच में इसको फोल्ड करके रखी हो इसमें अभी हम लोगों क्या करना है एक बीज में एक बीर्स मेटल बिर्स डालेंगे जो मेटल बिर्स जाएकक सिंगल वे पहले हम लोको कुछ मेटल बीर्स डालना है तो वो मेटल विड स just three 3 mm 4 mm साइज का है ग्रेजुएली छोटे से बड़े में हम लोको डालना है तो पहले में 3 mm का कोच 4 mm का कोच ऐसे करके डालोंगी और कितना साइज का कितना साइज का कितना बीर्स यूज हुआ है वो डिस्क्रिप्शन में है बते डिपेंट्स काता है प्योरली आपके उपर पहले एक सिंगल वायर में डालें जो की स्टॉपर जैसा यूज होगा तो पहले दो वायर में नहीं सिंगल में डालके देखें एंड में रखते हूं में तो बाकी जब अम लोग बीड डालेंगे तो वह बाहर निकल नहीं पाहेंगे तो ये बीड को स्टॉप करने के लिए तो आपको जादा गोल्ड मेतल ब्रॉज डालना है तो आप दालना जोगाते हैं। बेड़र की अभी आत्ला के भी रुल्स बिर्ज डालना है, डाल के पूरा नीचे तक लेकर आ रहे हैं जब नीचे तक लाओंगी उसको अच्छा से खीच के ले आओंगी तो नीचे बहुत क्या थे वह नहीं दिखेगा फिल हो जाएगा मैं आप सबका थेंक्यू करना चाहते हूं आप सबके लिए आज में माई इस्टोन एचिप की हूं आप ऐसी मेरे वीडियो देखते रहिए लाइक करते रहिए अच्छा लगे तो फ्रेंट्स और रिलेटिवस और फैमले के साथ से अब ही हम लोग को क्या करना है ग्लास पिर् अगर आपको और एक राउंड गुमाना है तो और थोड़ा लंबा वायर ले लिए और थोड़ा बेस ले लिए लेकिन ज्यादा अच्छा नहीं लगेगा और एक राउंड इसमें आप डाल सकते हैं तो अभी में 4 mm का डाल दियो उसके बाद 6 mm डालोंगी तो कितना बेस डा डाली हूं 8 mm का साथ डाली हूं और 10 mm का एक है अभी क्या करना है लास्ट बाला जो बीर से उसको सीक्यूर करने के लिए मतलब मतलब वहां से मेटल को बीच में से डोनों साइट में तो कित per ke terminator दो फोल्ड के लिए हो हो और बीट के चारो और गुमा के उसको सिक्यूर कर रहा हूं फिर उसको कट करूंगे तो बीर्स का दोना तरप दो मेटल बीड को लिए हूं तो उसे साब से हम लोगा हा ये पीर सि validity मकाट की जैसे यूज एक दो राउंड गुमा के बीड के साइड में उसको कट करके पीस रह बचेगा उसको अच्छा से प्रेस करके सेक्यूर कीजिए देखिए अभी यह लाई नेक बन गया उसके बाद हम लोग का नेक्स टेप है इसको घुमाना तो बड़े बीड से सूरू करके बड़े बीड को अंदर में रखके छोटे बिड बाहर के तरफ रहेगा तो वेसे करके अच्छा से घुमाएंगे यह जो हम लोग को वायर लिये ह यह थोड़ा लेक्सिबल वायर है तो यह आराम से घुम सकता है दो भी है तो स्ट्रॉंग हो गया है और तुटेगा नहीं आप अच्छा से शेप देके उसको घुमा लीजिए एक स्पाइरल सेप देके घुमा लीजिए बड़े बले बीड को अंदर के तरफ रखना है का है बदा है अब फंद रखने घुमा में देखिए अब ₪ कर ठीथी स्ट्रॉंग का हम लोग का सेप वशत बन गया ऊपैसे वक्रोंगों somebody outta class नकिंट कर अपको दिखाऊंगे ज़ुका सफे बहा कि घुए गया है अगर पक्युद आपके पास और पो सेताइवव. अगर तो मैं फ्लाट हेड़ पिन ले हूं उसमें बेड़ क्याप डालके यूर्पोस्ट मना रही हूं है जितना हिस्सा चाहिए कान में डालने के लिए उतना रखके बाकी कट कर लीजिए और यहां पर फ्लाट हेड़ पिन ही यूज किजिए गोल बाला नहीं कि जो राउंड जिसमें हेड्पिन रहते हो दगलगा और यह फ्लारट फ्लाट पिए ठाट बी यू स्ट्रॉंग कि जो और धार कुछ इसे डालना है, डालने के पाद क्या आप हम लोगों को लगाना है लेकिन कौन सा बीड पे लगाना है यह देखिए में थर्ड बीड में लगा रहे हूं आप येरिंग का बीच में पकड़ लीजिए और सेंटर अपमास जो होगा मतलब येरिंग का वेट इक्वली डिवाइड होना चाहिए दोना साइब तो उसी साब से देखे ठा हो सकता है तो जो भी हो अबका लगता है कि ये इए तरफ नहीं होगा पर एसे की जिए ने को ईएरिंग से पर जम जाये की मतलब छूप जाएगा देखिए मैं आपको अभी येर्पोस्ट बनाना भी सिखागी तो बीट के आप और हेट इन से येर्पोस्ट भी बना सकते हैं या तो आपके पास येर्पोस्ट होए तो अच्छा सा एड़ेजिब जो जो एड़ेजिब है लेके आप लगा दीजिए और उसको सुखने के साइड में जो बीड है उस लोग के बीच में भी थोड़े एड़ेजिब लगा लीजिए नहीं तो येर्पोस्ट का लापी धुम जाता है कि ये नॉर्माली बीडिंग हुआ है मेटाल वेर में धुनता है तो वीड को सिक्यूर करने के लिए येर्पोस्ट का दोनों साइड जो पीड है उसमें हलका सा अड़ेजिब लागा लेजिए जोल्री अड़ेजिब नहीं रहता है क्लियर लगता है तो यह पहन सकते हैं अभी हम लोग थैंक्यू फ्रेंट्स पर वाचिक माई वीडियो हावा गुद्टे बाबाई झाल